Hello friends, welcome to my YouTube channel VMB Rising. आज हमारा टॉपिक है which is the best video editing software. आज जिस Software के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ वो Software का जितना यूनिक उसका नाम है उतने यूनिक उसके फीचर है। ये Software का नाम है ice cream, ice cream video editing software. Very easy to use, easy to installation and easy to download. और सबसे बड़ी बात इस Software की ये है कि ये फ्री टू डाउनलोड है और ये बेसिक video editing की नीड को पूरा करता है। और जो भी नए यूज़र्स होते हैं यूट्यूब पे या जिनको video editing सीखना है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है ये Software. तो गाइस, इसको आज मैं तीन पार्ट्स में आपको बताऊंगा किस तरीके से डाउनलोड करना है, किस तरीके से उसको इंस्टॉल करना है और उसके बाद किस तरीके से ईजी टू यूज़ है। So guys, let's start our video.
तो गाइज़ ये IceCream का वेबसाइट है, वहाँ से आप लिंक डाउनलोड कर सकते हो। लिंक मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैं फ्री डाउनलोड है, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और ये यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा डाउनलोडिंग। ये देखिए, अच्छा ये फ़ाइल ज़्यादा बड़ी नहीं है, सिक्सटी टू एम बी की है, काफ़ी छोटी फ़ाइल है, आप इजीली इसको डाउनलोड कर सकते हो कुछ ही मिनटों में। यहाँ हमारी फ़ाइल डाउनलोड हो गई है। अब हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल करने के लिए ये देखिए मैं इंस्टॉल करता हूँ तो यहाँ पे ये यहाँ पे लैंग्वेज पूछता है, लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद मैं ओके करता हूँ। उसके बाद एग्रीमेंट पूछता है, मैं यस करके उसमें जाने देता हूँ टिक करके। उसके बाद यहाँ पे यस करना है। यस करने के बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन आएगा, नेक्स्ट करना है डायरेक्टली। कहीं पे भी कहीं पे भी आपको नो टिक नहीं करना है। और ये अभी हमारा इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया है। जैसे ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट होगा उसके बाद आपको स्क्रीन आ जाएगा, फिनिश का ऑप्शन आएगा, फिनिश पे क्लिक कीजिएगा आप। करने के बाद अभी हमारे को इसको रन करना रहेगा Software को, तो हम इसको अब रन करते हैं यहाँ पे से। यहाँ से हमने इसको Software को रन किया। अभी ये हमारी विंडो एडिटिंग की मेन पेज आ गई। यहाँ पे हम ऐड फाइल में जाके इसको फाइलों को इंपोर्ट कर लेंगे, जो जो फाइल हमें इंपोर्ट करनी है। कंट्रोल प्रेस करके हम उस मल्टीपल फाइल्स को एक साथ सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ओके कर देंगे तो ये इंपोर्ट हो जाएंगी। उसके बाद हमको कोई भी ऑडियो फाइल चाहिए हो तो आप ऑडियो फाइल भी ऐड कर सकते हैं। आपका लोगो भी इधर पे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। लोगो मैं ऐड कर लेता हूँ। देखिए अब ये हमारी सारी फाइलें आ गई हैं यहाँ पे। अब हम उसको वन टू वन यहाँ पे ड्रैग करेंगे नीचे की ओर, जो जो हमको एडिटिंग करनी है उसके हिसाब से हम सीक्वेंस कर लेंगे कि लोगो पहले करना है, म्यूज़िक करना है। तो म्यूज़िक हमारा नीचे वाली ये ऑडियो ट्रे है, ये वीडियो ट्रे है। मैं वॉल्यूम का आपको दिखाता हूँ, वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं ये। उसके बाद आप इसमें अगर फेड इन फेड आउट करना है तो वो भी ऑप्शन है, फेड इन फेड आउट, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ वॉइस है इसमें, तो आप उसको चेंजेस कर सकते हैं आपके हिसाब से। फिर नेक्स्ट इसमें आ जाएगा जनरल सेटिंग। जनरल सेटिंग में आपको क्या मिलेगा, रोटेट करने का वीडियो को ऑप्शन मिलेगा। आप left to right, right to left कर सकते हो, और यहाँ ब्राइटनेस आप कम ज़्यादा कर सकते हो।
कॉन्ट्रास्ट भी कर सकते हो अप डाउन, और यहाँ सेचुरेशन का भी ऑप्शन दिया है, बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। बेसिक आपको जितनी नीड से आपका सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल होता है। और स्पीड भी कम ज़्यादा बढ़ानी है, फास्ट स्लो करना है तो वो भी ऑप्शन है यहाँ पे। तो और यहाँ पे वीडियो में Flip करना है left to right up down, वो भी ऑप्शन है। तो अगर Trim करना है, जितना पार्ट ही आपको चाहिए कि ये पार्ट मेरा ओके है, इतना ही पार्ट आपको चाहिए रिक्वायरमेंट है, तो उसके हिसाब से आप इसको Trim भी कर सकते हैं। उसके बाद आप इसको क्रॉप भी कर सकते हैं। क्रॉप करने के लिए जैसे आपका Facebook के लिए वीडियो चाहिए तो आप उसको खाली स्क्वायर विंडो स्क्रीन पे ही स्क्वायर करके क्रॉप करके आपका वीडियो ले सकते हैं, जितना पार्ट आपको अच्छा लगे उसके हिसाब से। यहाँ पे फिर आप उसका टेक्स्ट इंसर्ट करना चाहते हैं, कुछ नाम वगैरह इंसर्ट करना चाहते हैं तो वो टेक्स्ट आप मेंशन कर सकते हैं। और यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ फॉन्ट्स हैं, आप साइज़ भी इंक्रीज़ कर सकते हैं या डाउन कर सकते हैं, उस हिसाब से आप टेक्स्ट इंसर्ट कर सकते हैं आपकी वीडियो के लिए। बेसिक जितना नीड्स है वो सब यहाँ पे फुलफिल हो जाता है वीडियो। इसी तरीके से आपको फ़िल्टर जो भी यूज़ करना है फ़िल्टर भी यूज़ कर सकते हैं। आपको डिम चाहिए तो डिम, हाई चाहिए, कलर जैसा भी चाहिए उस हिसाब से आपको फ़िल्टर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा वीडियो पूरा एडिट हो चुका है। अब हम इसको एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट करने के लिए हम एक्सपोर्ट पे जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप एक्सपोर्ट करने के लिए एम पी फोर फाइल में कर सकते हैं। डिफरेंट ऑप्शन है, उसको क्लिक कीजिए। और जितनी लंबी फाइल होगी उतना ज़्यादा टाइम लेता है थोड़ा, तो उसके हिसाब से आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ही इजी वे में मैंने अपना पूरा वीडियो मैंने यहाँ पे एडिट कर लिया है काफ़ी अच्छे तरीके से। काफ़ी फीचर्स इसके इजी है, स्मूथ है और टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। सो गाइस, कैसा लगा मेरा video? Please like and comment भी। Thank you for watching my video.